Hello students, welcome to our YouTube channel English Urdu tutorial. So students, मैं इस वीडियो में थ्योरम 40 को प्रूव करवाने वाला हूं। तो देखिए, इस थ्योरम में हमें क्या प्रूव करना है, the tangent to a circle at any point on it is perpendicular to the radius passes through the point of contact. तो देखिए, इस थ्योरम में हमें प्रूव करना है कि एक सर्कल पे क्या है, टेंजेंट है, और उस टेंजेंट पे क्या किया जाता है, एक रेडियस ड्रॉ किया जाता है। यानी कि सर्कल के जिस पॉइंट पे टेंजेंट है उसी पॉइंट पे क्या किया जाता है, एक रेडियस ड्रॉ किया जाता है, और वो रेडियस क्या होगा, उस टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होगा। ये हमको क्या करना है, प्रूव करना है। ठीक है, फिगर में समझिए, एक सर्कल है और इस पे क्या है, एक टेंजेंट है। इसे हम क्या कहेंगे, टेंजेंट कहेंगे। ठीक है, टेंजेंट वो लाइन है जो सर्कल के एक पॉइंट को टच करता हुआ गुजरे। देखिए, ये सर्कल है, ये क्या हुआ, ये टेंजेंट हुआ, ये क्या हुआ, ये भी टेंजेंट हुआ। ठीक है, तो ये, ये, ये दोनों लाइन क्या होंगे, टेंजेंट होंगे। टेंजेंट वो लाइन है जो सर्कल के एक पॉइंट को टच करता हुआ गुजरे। तो ये क्या टेंजेंट होंगे, देखिए ये टेंजेंट होंगे, तो ये टेंजेंट नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि ये लाइन, ये लाइन सर्कल के दो पॉइंट को टच करता हुआ गुजरते हैं। ठीक है, तो ये टेंजेंट नहीं होंगे, ये टेंजेंट होंगे, ये भी टेंजेंट होंगे और ये भी टेंजेंट होंगे। और एक बात, सर्कल के एक पॉइंट पे सिर्फ एक ही टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं। सर्कल के एक पॉइंट पे, एक पॉइंट पे सिर्फ एक ही टेंजेंट को ड्रॉ कर सकते हैं, एक से ज्यादा टेंजेंट ड्रॉ नहीं कर सकते। ठीक है, देखिए अगर हम इस पॉइंट पे इधर से एक टेंजेंट ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे तो देखिए ये इंटरसेक्ट करता है। ठीक है, सर्कल को दो पॉइंट को टच करता हुआ गुजरता है। तो हम लोग सर्कल के एक पॉइंट पे एक से ज्यादा टेंजेंट ड्रॉ नहीं कर सकते। ठीक है, फिर से देख लीजिए, मान लीजिए हमारा सर्कल है, ठीक है, और ये क्या है, ये टेंजेंट है। तो टेंजेंट इस पॉइंट को टच करता हुआ गुजरता है सर्कल के, तो क्या हम इस पॉइंट पे और भी टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं? तो हम लोग ड्रॉ नहीं कर सकते। देख लीजिए, अगर इस पॉइंट से और भी टेंजेंट ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे, देखिए तो सर्कल को दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करता है, यानी कि सर्कल के दो पॉइंट को टच करता है, तो ये टेंजेंट नहीं होगा। ठीक है, तो टेंजेंट एक ऐसी लाइन है जो सर्कल के एक पॉइंट को टच करता हुआ गुजरे और सर्कल के एक पॉइंट पे सिर्फ और सिर्फ एक ही टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये सर्कल के क्या है, ये टेंजेंट है, क्योंकि ये एक पॉइंट को टच करता हुआ गुजरते हैं सर्कल के। ठीक है, तो ये क्या होगा, ये टेंजेंट होगा। नाम रखते हैं ए बी। ठीक है, तो ए बी क्या है, टेंजेंट। इस टेंजेंट पे क्या किया जाता है, सेंटर से रेडियस ड्रॉ किया जाता है। जिस पॉइंट पे टेंजेंट है इसी पॉइंट पे क्या किया जाता है, रेडियस ड्रॉ किया जाता है। ठीक है, तो ये पॉइंट क्या कहलाएगा, ये पॉइंट कहलाएगा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो इस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पे क्या किया जाता है, सेंटर से रेडियस ड्रॉ किया जाता है, ठीक है। यानी कि इस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से एक रेडियस गुजरते हैं, ठीक है। तो ये रेडियस जो है, ये रेडियस इस टेंजेंट पे क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। इसे हमको क्या करना है, प्रूव करना है, ठीक है। फिर से बता रहा हूं, देखिए एक सर्किल है, ठीक है, और क्या है, एक टेंजेंट है। ये जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, इसी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से रेडियस गुजरते हैं, ठीक है। तो हमको प्रूव करना है कि ये रेडियस जो है इस टेंजेंट पे क्या है, परपेंडिकुलर है, ओके। ये हमको क्या करना है, प्रूव करना है। तो बहुत ही इजी थ्योरम है, बहुत ही इजी, बहुत ही आसानी से हम लोग इसको प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको प्रूव करने से पहले आप लोग एक चीज को समझ लीजिए। तो मान लीजिए कि ये एक स्ट्रेट लाइन है ए बी, ठीक है, और एक पॉइंट है ये, मान लीजिए कि इस पॉइंट का नाम है ओ। अगर हम लोग इस स्ट्रेट लाइन पे बहुत सारे पॉइंट लेते हैं, ओके, और इन पॉइंट्स को इस ओ पॉइंट से अगर ज्वाइन करते हैं तो बहुत सारे लाइन सेगमेंट मिलेंगे। देखिए तो इन सब लाइन सेगमेंट में ये लाइन सेगमेंट जो है, ये मान लीजिए इस पॉइंट का नाम है पी, ये ओपी जो लाइन सेगमेंट है सबसे छोटे लाइन सेगमेंट है, यानी कि इन सब लाइन में सबसे छोटी लाइन कौन है, ओपी है। और ये सब लाइन, ये मान लीजिए इस पॉइंट का नाम है एम, इस पॉइंट का नाम है एन, इस पॉइंट का नाम है क्यू, इसका नाम है आर, इसका नाम है एस, इसका नाम है टी। तो ये O M, O N, O Q, O R, O S, O T, ये सब लाइन ओपी से क्या है, ओपी से बड़ी है। O M, O N, O Q, O R, O S, O T, ये सब लाइन ओपी से क्या है, बड़ी है, ठीक है। यानी कि ओपी सबसे छोटी लाइन है। तो अगर हम लोग एक स्ट्रेट लाइन लेते हैं और इस स्ट्रेट लाइन के बाहर एक पॉइंट लेते हैं और वहां से बहुत सारे लाइन स्ट्रेट लाइन पे ड्रॉ करते हैं, बहुत सारे लाइन ड्रॉ करते हैं, तो सबसे छोटी लाइन जो होगी वो लाइन क्या होगा, वही लाइन परपेंडिकुलर होगा इस स्ट्रेट लाइन पे। तो अगर हम लोग एक स्ट्रेट लाइन लेते हैं और इस स्ट्रेट लाइन के बाहर एक पॉइंट लेते हैं और इस पॉइंट से बहुत सारे लाइन ड्रॉ करते हैं स्ट्रेट लाइन पे, ठीक है, बहुत सारे लाइन ड्रॉ करते हैं, तो इन सब लाइन में से एक छोटी लाइन मिलेगी और वो छोटी लाइन क्या कहलाएगा, परपेंडिकुलर कहलाएगा। यहाँ पे छोटी लाइन क्या है, ओपी, और ये ओपी क्या होगा, ये ओपी ही परपेंडिकुलर होगा।
ठीक है, ये मैं क्यों समझा रहा हूं, क्योंकि इस थ्योरम में इसी चीज को हमको प्रूव करना है कि ये जो लाइन है यानी कि जो रेडियस होंगे वो सबसे छोटी लाइन होंगे और वही क्या होंगे, वही परपेंडिकुलर होंगे। ठीक है, फिर से समझिए, अगर एक स्ट्रेट लाइन लेते हैं और बाहर एक पॉइंट लेते हैं, ठीक है, मान लीजिए ओ पॉइंट है, इस पॉइंट से अगर बहुत सारे हम लोग लाइन ड्रॉ करते हैं स्ट्रेट लाइन पे, तो इन सब लाइन में से जो छोटी लाइन होगी, जो छोटी लाइन होगी वही क्या होगा, वही परपेंडिकुलर होगा। जैसे कि ये सबसे छोटी लाइन है, ठीक है, ये क्या होगा, ये परपेंडिकुलर होगा इस लाइन पे। ठीक है, यहाँ पे ये ओपी ए बी लाइन पे क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। तो सबसे लीस्ट लेंथ वाले लाइन क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, किस पे, ए बी लाइन सेगमेंट पे या फिर लाइन बोल सकते हैं। ठीक है, ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन, ये सब लाइन ओपी लाइन से क्या होंगे, बड़े होंगे। सबसे छोटे कौन होंगे, ओपी। तो ओपी क्या होगा, ए बी पे परपेंडिकुलर होगा। ठीक है, तो अब आइए थ्योरम प्रूव करने के लिए फिगर ड्रॉ करते हैं। तो हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को एक सर्कल ड्रॉ करना है, ओके, और इस पे क्या करना है, एक टेंजेंट बनाना है। मान लीजिए कि इस टेंजेंट का नाम क्या है, ए बी है। ठीक है, इस टेंजेंट का नाम क्या है, ए बी है। और टेंजेंट सर्कल को जिस पॉइंट पे टच करते हैं, मान लीजिए कि उस पॉइंट का नाम है क्या, पी है। ठीक है, इस पॉइंट का क्या नाम है, पी है। और इसी पॉइंट पे क्या करना है, रेडियस ड्रॉ करना है। मतलब ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट जो है, इसी पॉइंट ऑफ कांटेक्ट से रेडियस गुजरते हैं। तो ये रेडियस ड्रॉ कर लिए। ठीक है, तो अब हम लोग क्या प्रूव करना है, अब हम लोग को प्रूव करना है कि ये जो रेडियस ओपी है, ओपी ये रेडियस इस टेंजेंट पे, ये ए बी टेंजेंट पे परपेंडिकुलर है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना है, सबसे पहले हम लोग को गिवन लिखना है, उसके बाद टू प्रूव, उसके बाद कंस्ट्रक्शन एंड लास्ट प्रूफ। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले गिवन लिखते हैं। गिवन, गिवन में हम लोग क्या लिख सकते हैं, A B is a tangent, A B is a tangent at the point P. किस पॉइंट पे है, at the point P, P point पे, ठीक है, of the circle with centre O, centre O, okay, and OP is the radius, OP is the radius through the point of contact P. OP क्या है? ओपी रेडियस है जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट यानी कि पी पॉइंट से गुजरता है, ठीक है। तो ये गिवन वाला पार्ट हो गया। अब हम लोग क्या करना है, अब हम लोग को टू प्रूव वाला पार्ट में जाना है, टू प्रूव। तो हम लोग को क्या प्रूव करना है, हम लोग को प्रूव करना है कि ये ओपी जो ये रेडियस है इस टेंजेंट पे यानी कि ए बी टेंजेंट पे परपेंडिकुलर है। तो हम लोग लिख सकते हैं ओपी इज परपेंडिकुलर ऑन, ये परपेंडिकुलर के सिंबल है, ठीक है, on A B. OP A B पे क्या है, परपेंडिकुलर है। इसे हमको क्या करना है, प्रूव करना है। अब हम लोग को कंस्ट्रक्शन वाले पार्ट में जाना है, कंस्ट्रक्शन। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि हर थ्योरम में कंस्ट्रक्शन की जरूरत नहीं पड़ती है, लेकिन इस थ्योरम में हमें कंस्ट्रक्शन की जरूरत है, ठीक है। हम लोग इस ए बी टेंजेंट पे एक पॉइंट लेंगे, कहीं पे भी ले सकते हैं, ठीक है, इधर भी ले सकते हैं, इधर भी ले सकते हैं। तो यहाँ लेते हैं, मान लीजिए इस पॉइंट का नाम क्या है, क्यू है। क्या है, क्यू है। तो हम लोग लिखेंगे any other point Q is taken, हम लोग इस ए बी टेंजेंट पे कोई दूसरा पॉइंट लिए क्यू, ठीक है, on the tangent, on the tangent A B, A B, okay. O, O और क्यू को क्या करेंगे, ज्वाइन कर देंगे, ओ क्यू आर ज्वाइंट। उसके बाद क्या करेंगे, ओ क्यू को ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। तो चलिए ज्वाइन कर देते हैं, देखिए ज्वाइन कर दिए, ठीक है। तो ये कंस्ट्रक्शन वाला पार्ट हो गया। अब हम लोगों को क्या करना है, प्रूफ वाला पार्ट में जाना है। तो प्रूफ, तो प्रूफ वाले पार्ट में हम लोग लिख सकते हैं any other point, any other point on A B, on A B except P is outside the circle. मतलब क्या, क्या कि इस टेंजेंट ए बी पे कोई भी दूसरा पॉइंट अगर पी पॉइंट को छोड़ के लेते हैं तो वो क्या मिलेगा, आउटसाइड द सर्कल मिलेगा, आउटसाइड द सर्कल मिलेगा, ठीक है। इस पी पॉइंट को छोड़ करके, इस टेंजेंट ए बी पे इस पी पॉइंट को छोड़ करके अगर हम लोग कहीं पे भी इस टेंजेंट पे पॉइंट लेते हैं तो वो पॉइंट आउटसाइड द सर्कल होगा, ठीक है।
देखिए अगर हम यहाँ लेंगे तो ये भी आउटसाइड द सर्कल होगा, यहाँ लेंगे तो ये भी आउटसाइड द सर्कल वाला पॉइंट होगा, यहाँ लेंगे तो ये भी आउटसाइड द सर्कल होगा, ठीक है, सर्कल के बाहर होगा। तो इसी चीज को लिख के यहाँ पे any other point on A B, any other point on A B except P, P को छोड़ करके is outside the circle, circle के क्या होगा, बाहर होगा, ठीक है। इस पी पॉइंट को छोड़ करके इस ए बी टेंजेंट पे अगर कहीं पे भी एक पॉइंट लेते हैं तो सर्कल के क्या होगा, बाहर होगा, ठीक है। इसी चीज को हम लोग यहाँ पे लिखे। तो therefore O Q intersects the circle at a point. O Q क्या करता है, सर्कल को एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करता है। देखिए इस पॉइंट पे करता है, तो मान लीजिए कि इस पॉइंट का नाम क्या है, आर है, ठीक है, आर। तो हम लोग लिख सकते हैं let R be the point of intersection, the point of intersection, intersection. मान लीजिए कि आर जो है क्या है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ओके। मतलब हम लोग ए बी पे, इस टेंजेंट ए बी पे जो ये क्यू पॉइंट लिए, इस पी पॉइंट को छोड़ करके, तो ये क्यू पॉइंट जो लिए, इस क्यू पॉइंट को ओ से ज्वाइन करने से सर्कल को क्या करता है, सर्कल को इंटरसेक्ट करता है। तो सर्कल को जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करता है, मान लीजिए कि उस पॉइंट का नाम क्या है, आर। इसलिए यहाँ पे लिखे let R be the point of intersection. O R और ओ पी ये दोनों क्या है, ये दोनों रेडियस है, तो हम लोग लिख सकते हैं therefore O R is equal to O P. क्यों? क्योंकि radii of same circle, radii of same circle, okay. अच्छा, ओ आर और ओ क्यू में बड़ा कौन है, ओ आर बड़ा है या ओ क्यू बड़ा है? ओ क्यू बड़ा है, ओ आर क्या है, छोटा है। तो हम लोग लिख सकते हैं therefore O R, O R is less than O Q. O R जो है ओ क्यू से छोटा है, ठीक है। यहाँ पे लिख सकते हैं रीजन क्यों, क्योंकि आर जो है ओ क्यू के बीच में एक पॉइंट है। यहाँ पे लिख सकते हैं चूंकि R is a point between O and Q. R क्या है? आर, ये आर ओ क्यू के बीच में एक पॉइंट है, ठीक है, इसलिए ओ आर क्या होगा, छोटा होगा और ओ क्यू क्या होगा, बड़ा होगा, ठीक है। तो अब हम लोग लिख सकते हैं, देखिए O R is equal to क्या है, ओ पी है, तो हम लोग लिख सकते हैं therefore O P is less than O R के जगह ओ पी लिख सकते हैं, O P is less than O Q, O P O Q से छोटा है, ओ पी ओ क्यू से छोटा है, ठीक है। तो अब देखिए ये ए बी क्या है, ये ए बी एक स्ट्रेट लाइन है और ओ पॉइंट क्या है, स्ट्रेट लाइन के बाहर एक पॉइंट है, ठीक है। तो इस पॉइंट से जितने भी हम लोग इस ए बी स्ट्रेट लाइन पे जितने भी हम लोग लाइन ड्रॉ करेंगे, इस पॉइंट से, इस ओ पॉइंट से इस ए बी लाइन पे जितने भी लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, जितने भी लाइन ड्रॉ करेंगे सब लाइन में से ये ओ पी लाइन क्या होंगे, ये छोटे होंगे, ठीक है। तो ये छोटे लाइन ही क्या होंगे, यही परपेंडिकुलर होंगे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे therefore except OP all the line segment drawn from the center O to the tangent AB will be greater. अगर हम लोग इस टेंजेंट AB पे इस सर्किल के सेंटर O से जितने भी लाइन सेगमेंट ड्रॉ करें, जितने भी लाइन सेगमेंट ड्रॉ करें, सब लाइन सेगमेंट क्या होंगे, बड़े होंगे। किसको छोड़ करके, ओपी को छोड़ करके, except OP all the line segment will be greater, ठीक है। सभी लाइन सेगमेंट क्या होगा, बड़ा होगा, ठीक है, इस ओपी को छोड़कर जितने भी लाइन सेगमेंट अगर हम लोग इस ओ पॉइंट से इस ए बी टेंजेंट पे ड्रॉ करें, सब लाइन सेगमेंट क्या होंगे, बड़े होंगे, लेकिन सबसे छोटा क्या होगा, ओपी होगा। इस ओपी को छोड़ करके सभी लाइन सेगमेंट क्या होंगे, बड़े होंगे। तो हम लोग लिख सकते हैं that is, that is OP is the least distance between the point O and the tangent A B. इसका मतलब ओपी जो है ओ पॉइंट और ए बी टेंजेंट के बीच के सबसे छोटी डिस्टेंस वाली लाइन है, सबसे छोटी डिस्टेंस वाली लाइन है, मतलब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस लाइन है। तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब therefore OP, OP is perpendicular on AB, is perpendicular on AB। और इसी चीज को हम लोगों को क्या करना था, प्रूव करना था, तो ये प्रूव हो गया, प्रूव्ड। ओके, मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि अगर हम लोग एक स्ट्रेट लाइन लेते हैं और बाहर एक पॉइंट लेते हैं, इस पॉइंट से अगर इस स्ट्रेट लाइन पे बहुत सारे, बहुत सारे अगर हम लोग लाइन सेगमेंट ड्रॉ करते हैं तो इन सभी लाइन सेगमेंट में जो सबसे छोटे लाइन सेगमेंट होंगे वो क्या कहलाएगा, वो परपेंडिकुलर कहलाएगा। तो इसी तरह से ये ए बी क्या है, ये एक स्ट्रेट लाइन है और बाहर एक पॉइंट ओ है, इस पॉइंट से जितने भी लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे ये ओ पी सबसे छोटा लाइन सेगमेंट होगा। तो इसका मतलब ए बी पे ओ पी क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। तो यहाँ पे ए बी क्या है, टेंजेंट है, और ओ पी क्या है, रेडियस है। तो रेडियस ओ पी टेंजेंट ए बी पे क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, ठीक है।